नमस्कार दोस्तों, निशूस कास्क में आप लोगों का स्वागत है, नया लोकेशन, नया सिचुएशन और ऐसे अच्छे माहूल में एक कुछ नये विस्की का रिव्यू करना चाहता हूँ और वो मैं आपके लिए कर रहा हूँ, एक बढ़िया इंडियन सिंगल माल्ट विस्की, ये विस्की का रिव्यू करना ये मेरी एक ख्वाइश थे, और ये ख्वाइश मेरी पूरी कर रहे है, मेरे मामा, जी हाँ, दे फेमस एडवोकेट, मिस्टर राजा ठाकरे, जी हाँ, उ ये मेरे पास है, और हम करेंगे इसका नोजिंग, टेस्टिंग आप लोगों के लिए थाकि ये विस्की कैसी है, क्या है, ये मैं आप तक पहुचाने वाला हूँ, सो फर्स्ट अफॉल, ठैंक यू मिस्टर राजा मामा, कि आपकी वैज़े से मुझे मुझे मौका मिल रहा है, चलो तो करते हैं, इस विस्की का रिव्यू, उसके पहले हम हमेशा की तरह करेंगे, इस बॉक्स का, और इस विस्की के बॉटल का वाना, कैसे है, ये 77 है, जो तूटल नॉर्थ पोल से लेके साउथ पोल तक, आप देखेंगे, तो पूरा स्ट्रेट जा रहा है, विच इस अड़ डिग्री ऑफ 77 एस्ट, और वो थू इंडिया, फ्रम कश्मीर तू पूरा खन्या कुमारी तक और उसके निचे तक जा रहा है, इस 77 सब्सक्राइब करता है, फर्स्ट आफ ओल देखते हैं, इस बॉक्स का कवरिंग, बहुत ही टपन, अच्छा बॉक्स इस्तमाल किया है, कार्डबोर इस सिलेंट्रिकल कार्डबोर, और इसमें उन्होंने जो लॉंगिटूट 77 का लोगो और जो एंबलम दिया है, इस और जिसमें इंडिया का इंडिजिनेस कलर, इंडिगो कलर जो बोलते है, इंडिगो कलर उसका इस्तमाल किया है, और साइमल्टेनियसली ये लॉंगिटूट जो थ्रू गया है, वो दिखाया है यहां पे, बहुत ही अच्छा पैकिंग है इसका, अब देखते हैं, अंदर व मरबन कास्क है, जो मैचूरेशन करने के लिए इस्तमाल किया हुआ, और वाइन कास्क, जब इस्तमाल करते हैं, तो चराक्टरिस्टिक्स फ विस्की पूरी चेंज हो जाते है, और बहुत अच्छा मेलो हो जाती है वो विस्की, और ये स्मॉल्ट बैचस में, प्रोड्यूस इसमें है 42.8% ABV, 750 ml की बॉटल है, that means 42.8% VV, that is 75 proof, right? And the cost of the bottle is 5,500. This whisky को लांच किया है SIGRAMS ने, SIGRAMS is a very good company, जिन के पास बहुत अच्छे अच्छे ब्रांड्स हमें पीने को मिलता है, जिन की तरफ से. And this whisky is bottled by Pernodicard, India Private Limited. जी हां, Pernodicard की काफी whisky's आपको पता है, SHIWAS है उनके पास, और काफी-काफी whisky's है उनके पास. और ये produce and distill by South Seas distilleries, जो डिंडोरी में है, नाशिक. नाशिक का दिंडोरी जो ही लका है, वहां पे ये distillery है, वहां पे मैनुफेक्चरों के बॉटल की की है, मेरे को लगता है, ये जो नाशिक का अट्मास्फियर है, इस होट अलसो, टॉपिकल अलसो, एंड कोल अलसो, तो वहां पे बहुत ही अच्छी विस्की बनी होगी, कितना खुप से रहत है, देखिये, वहां प्रेजेंटेशन, अगर जाएगी तो ये बहुत अच्छा गेटब देती है, एक पेपर का बैग है, बहुत ही अच्छा उन्होंने पैकिंग दिया है, और हम ये बॉटल का मुआना करते हैं, नीचे से स्क्वेर है, नीचे से स्क् कि वज़े से होता क्या है, पैकेजिंग के टाइम, इसकी जो क्वांटिटी रहती है, वो एक बॉक्स में बहुत अच्छी तरह मैनेज होती है, हिलना और उसमें ब्रेकेज होना बहुत कम होता है, इसलिए इस टैप का पैकिंग नॉर्मली बनाते है, बहुत ही सुंदर पैक नो कलर अड़ेड लगेज है जो इसको महागवनी कलर कहते है, जो आई विल से डार्क कॉपर कलर, यह इस वज़े से आए, कि डबल मैच्वरेशन कास्क इसको किया गया है, तो चलो इसको उपन करके, अब मुझसे सबने नहीं होता है, इसको उपन करते है और इसका नोजिं तेस्टिंग करते है वेरी नाइस सिंपल ओपनिंग सिस्टिम मेरा फेवरेट साउंद देखते हैं आता है क्या ओव बहुत ही ब्यूटिफुल ओकी और यहीं पर आ रहा है चलो देखते हैं इसकी टेस्ट कैसी है और यह कैसी विस्की है बस नॉट मौर इतना काफी होता है टेस्टिंग के लिए फर्स्ट अफल कलर मैंने जैसे बताया आप कॉपर कलर है और फुल बॉड़ेड विस्की है देखिए फुल बॉड़ेड है इसमें आपको दिखते हो कि शायद लेग्स ड्रीप हो रहे है यहने टियर्स जो कहते है इसको तो वह देखिए अच्छी तरह ड्रीप होते हैं वेरी नाइस वेरी नाइस अब आते हैं नोजिंग पे ओकी फ्लेवर हर जरा भी नहीं है 42.8 परसेंट है भी है हर जरा भी नहीं है अब देखते हैं पेलिट पे क्या मिल रहास है है चीर्स गई चीर्स चीर्स ओ ओ ओ वाव बहुत ही फ्रूटी है एक वैनिला इसेंज जैसे रहता है न उसका आरोमा आ रहा है और गले के नीचे उतने का बाद हलका साथ पीट जो पीटी विस्की जो पीत है उनको ये पीट का आरोमा जट से पकड में आएगा तो वो आरोमा मुझे आया बहुत ही सुंदर है बहुत ही सुंदर इसमें आरोमा उभर के आते हैं पानी डलने के बाद पीट ज़्यादा उभर आया ज़्यादा पीटी नहीं है लेकिन हिंट आफ पीट बोलते है न वो है फ्रूटी फ्रूटी नहीं चेरी या तो रिजन रहता है न ड्राइ ग्रेप्स वो एक अरोमा मुझे मिल रहा है कैरमल लवली कैरमल अब पिलेट पर देखते हैं पानी डालने के बाद क्या मिल रहा है बहुत स्मूत्व विष्क है बहुत ही स्मूत्व विष्की है अरोमा में मुझे और उभर के आया है ओकी वुडी और यक वाईन पिते वक जो अरोमा मुझे मिलता है वाईन के तेजज का इसका एक हलका सा स्वीटनेश अगर आपने sweet type की wine पी होगी port wine होगे तो उसका जो थोड़ा सा एक texture मुझे इसमें मिल रहा है बहुत ही सुन्दर है अब एक मुझे सवाल है एक मुझे सवाल है इस whisky के बारे में इतने दिन हुए महाराश्ट्रों में launch होके यह बहुत कम जगा पर मिलती है बिल्ली एरपोर्ट में मिलेगी चंदिगड में है गुरगाओ में है मेरे ख्याल से और करनाटका में है कुछ जगव पर है यह whisky अबलेबल लेकिन इसका नाम जीतना होना चाहिए उतना हुआ नहीं I think कुछ कमपनी की strategies regarding advertisement and presentation कुछ तो कमी रह गई है बट I will tell you this is underrated whisky साड़े पाँच हजार यह cost थोड़ी जादा लग रही है मुझे क्योंकि इसके अगेंस में जो बाकी की single malt whisky है I'll tell you Paul John के कुछ whisky then Amrit की कुछ whisky जो साड़े पाँच हजार से लेके साड़े चार हजार के range में मिलती है लेकिन यह साड़े पाँच हजार के whisky है पर यह really very nice whisky देखिए यह episode किसी ने sponsor नहीं किया है company ने sponsor नहीं किया है लेकिन जो मुझे palate पर महसूस हुआ वो मैं आपको बताने वाला हूँ बता रहा हूँ ताकि मुझे actual genuine review देना है कुछ भी single mark बहुत अच्छी होती है ऐसा भी नहीं होता है but this is really a good whisky क्यों यह underrated रही है कुछ पता नहीं मुझे ऐसे लगता है मैं company के लिए एक tip दे दूँ वो यह कि इसकी costing अगर हो सके तो थोड़ी कम करें और इसकी ABV percentage है जो बाकी के whisky में है अब अमरूत की कुछ देखेंगे पॉल जौन की देखेंगे तो 46% ABV तक वो आती है 46% bold है जो 46% ABV से मिलती है हमें तो इसमें कुछ अगर वो manage कर सके cost थोड़ा कम करे तो शायद advertising या तो presentation of this whisky is really good तो कुछ तो कीजिए Sigrams या तो Pedro Ricard cost थोड़ी अगर कम होती है तो naturally this whisky is mind-blowing whisky and every Indian should try this whisky very nice whisky तो दोस्तो मुझे बताईए आप लोगों को ये episode कहसे लेगा और अगर आप channel पे नए है तो subscribe करना ना भूलिए subscribe कीजिए, like कीजिए, share कीजिए और फिर से एक बार हमारे मामा जी को thanks कहते हुए मैं हमेशा का अपना sentence कहूंगा drink moderately, don't drink and drive drink responsibly and let's learn how to drink it right cheers to Nishu's Kask